Credit Analysis, यहाँ पे दो टर्म है, क्रेडिट और एनालिसिस, यानी कि एनालिसिस ऑफ क्रेडिट, क्रेडिट को एनालाइज करना, क्रेडिट को समझना। अब देखिए क्रेडिट मतलब क्या होता है, क्रेडिट मतलब कि is the ability of a customer to obtain goods और सर्विसेज बिफोर पेमेंट। यानी कि सपोज कि आप हैं तो आपकी एबिलिटी है कि नहीं है कि आप बिना पेमेंट किए कोई गुड या सर्विसेज जो है वो लोन पे ले सकते हैं। सपोज कि आप कार लेने जा रहे हैं लोन पे, या फिर आप जो है होम लेने जा रहे हैं लोन पे, तो क्या आपके पास वो क्रेडिट वर्थनेस है, यानी कि आपके पास एबिलिटी है कि आप बिना पेमेंट किए अभी आप घर ले लीजिए, कार ले लीजिए लोन पे और आगे चल के आप जो है पेमेंट को वापस चुका सकते हैं। तो इसको एनालाइज करना ही Credit Analysis कहलाता है। क्रेडिट क्या हो गया, ability of a customer to obtain goods और सर्विसेज बिफोर पेमेंट। और ये एबिलिटी कब होगी, जब हमें पता होगा कि हाँ आपके पास एक सिक्योर जॉब है, आपके पास गवर्नमेंट जॉब है। आज के टाइम पे गवर्नमेंट जॉब क्यों लोग चाहते हैं, क्योंकि लोन भी आसानी से मिल जाता है गवर्नमेंट जॉब में, क्योंकि वहाँ पर ये चीज़ पता होती है कि इनके पास हर महीने एटलीस्ट इतनी इनकम तो आएगी आएगी, तो उस पर क्या होता है कि लोन आसानी से मिल जाता है। तो Credit Analysis में इसी चीज़ को एनालाइज किया जाता है कि क्या कोई पर्सन जो लोन ले रहा है उसके पास एबिलिटी है कि वो आगे चल के उस लोन अमाउंट को चुका देगा कि नहीं चुका देगा। तो क्रेडिट क्या हो गया, is the ability of a customer to obtain goods और services before payment based on the trust that payment will be made in the future. तो इस चीज़ को एनालाइज करना क्या हो गया, Credit Analysis हो गया। Credit analysis is the quantitative and qualitative analysis done by bank और लोन प्रोवाइडर। तो ये कौन करता है, बैंक या फिर जो लोन प्रोवाइड करता है वही तो Credit Analysis करेगा। भाई आप, आप सपोज करके आप बैंकर हैं, आपके पास कोई दूसरा पर्सन आता है, आपसे बोलता है कि मुझे दस लाख रुपए चाहिए, तो अब एनालिसिस, एनालिसिस आप ही करोगे ना कि उस पर्सन की क्रेडिट वर्थनेस है कि नहीं है। क्या वो अगर आज दस लाख रुपए लेके जा रहा है तो क्या आगे चल के कुछ सालों बाद वो आपको दस लाख रुपए चुका पाएगा कि नहीं चुका पाएगा। तो इस चीज़ को कौन एनालाइज करेगा, वो बैंक जो लोन प्रोवाइड कर रहा है। और इस, ये जो पूरा प्रोसेस है एनालिसिस का, उसी को हम क्या कहते हैं, Credit Analysis कहते हैं। क्यों करते हैं, to determine the capability of debtors to pay back the principal और लोन अमाउंट। यानी कि जिसने आपसे पैसा लिया, दस लाख रुपए लिए हैं, क्या वो आपका जो पैसा है, जो प्रिंसिपल अमाउंट है या फिर जो लोन अमाउंट है, क्या वो आगे चल के चुका पाएगा कि नहीं चुका पाएगा। इस चीज़ को इंश्योर करने के लिए, यानी कि क्रेडिट रिस्क को कम करने के लिए आप क्या करते हो, Credit Analysis करते हो। क्लियर। तो Credit Analysis में ओवरऑल यही है कि आप क्या करते हो, यहाँ पे एनालाइज करते हो कि जो पर्सन लोन लेने आया है वो पर्सन हो सकता है, वो कोई ऑर्गेनाइजेशन हो सकता है, कोई बिजनेस हो सकता है, तो क्या उसके पास इतनी क्षमता है कि वो आगे चल के आपका लोन अमाउंट जो आपने आपसे ले रहा है वो वापस चुका पाएगा या नहीं चुका पाएगा। तो इन सब Credit Analysis में सेवन सीज होते हैं जो कि ध्यान में रखने चाहिए। जब भी कोई लोन प्रोवाइडर या फिर जब भी कोई बैंक लोन देता है किसी को, तो उसको सेवन सीज पे फोकस करना चाहिए। तो that is seven C's of credit analysis. तो सबसे पहला है कैरेक्टर। कैरेक्टर यानी कि क्या वो जो पर्सन लोन लेने आया है या फिर जो भी बिजनेस है वो लोन लेने आ रहा है, तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी देखिए, वो ट्रूथफुलनेस है या नहीं है, सीरियस पर्पज है कि नहीं। आप सपोज करें कि आप जो है टेंथ पास हैं और आप कह रहे हो कि मुझे पीजी के लिए लोन चाहिए, तो अभी कैसे लोन मिल जाएगा भाई, पहले आप यूजी कंप्लीट करिए उसके बाद पीजी के लिए लोन आई तो हमको लगेगा भी कि हाँ आप सीरियसली लोन लेना चाह रहे हैं। तो पर्पज सीरियस होना चाहिए and serious intention to repay all monies और यानी कि जो भी आपने मनी ऑड किया है वो सारा का सारा जो है आप जो है आपका इंटेंशन है कि आप आगे चल के पे कर दोगे। तो यहाँ पे क्या चीज़ देखी जा रही है, what are you and do you know what are you doing, यानी कि आप कौन है और आप क्या कर रहे हो, आपको पता है कि नहीं पता है। आप सपोज करें कि कोई जेल से छूट के आया और कोई मर्डरर है तो मर्डर आपके पास लोन लेने चला आता है, तो क्या आप उसको लोन दे दोगे? नहीं दोगे। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि वो क्रिमिनल बैकग्राउंड का है, तो आप वहाँ पर उसका कैरेक्टर क्या है, उसका कैरेक्टर क्रिमिनल बैकग्राउंड का है, वो आपका लोन आगे चल के नहीं देगा। हो सकता है आप उससे मांगने जाओगे उल्टा आपको भी मार देगा। तो ये कैरेक्टर आप चेक करते हो। तो जब भी Credit Analysis होता है तो उसमें सबसे पहला क्या करोगे कि जो पर्सन है जो लोन लेने आ रहा है, वो ऑर्गेनाइजेशन भी हो सकता है, वो जो है कोई पर्सन भी हो सकता है, उसके कैरेक्टर को देखिए कि वह वो रिस्पॉन्सिबल है कि नहीं है, उस पर विश्वास किया जा सकता है कि नहीं है, वो सच बोल रहा है कि नहीं बोल रहा है, उसका पर्पस सही है कि नहीं है, वो सीरियस है, उसका इंटेंशन है कि नहीं है, पे कर देगा कि आगे चल के कि नहीं करेगा, इस चीज़ को देखा जाता है। फिर उसके बाद जब आप कैरेक्टर देख लिए तो अब अगला आता है कैपेसिटी टू पे, यानी कि आप तो देखने में सही हो, आप सच बोल रहे हो, आप जो है ट्रस्टवर्दीनेस हो, आप पे विश्वास किया जा सकता है, आपका इंटेंशन भी है कि आप पैसे दे दोगे, लेकिन क्या आपके पास वो क्षमता है, क्या आपके पास इतना पैसा कहीं से आ रहा है कि नहीं आ रहा है। यानी कि आप बेरोजगार बैठे हो और आप लेन लेने आगे दस लाख का, तो आपके पास पैसा कहाँ से आएगा? यानी कि आपके पास कुछ तो होना चाहिए जिसके बेसिस पे हम ये मान के चले कि हाँ आप आगे चल के पैसा दे दोगे, ठीक है। तो that is capacity to pay, do you have the cash flow to pay back the डेप्ट। तीसरा है कैपिटल, या फिर इसको कहीं कहीं पे कैश भी आपके नाम से मिल जाएगा। तो कैपिटल यानी कि आपके पास आपकी फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, करेंटली आपके पास कितना टेंजिबल नेटवर्थ या फिर प्रॉफिटेबिलिटी है आपकी, ये सारी चीज़ों को चेक करना कैपिटल। देन आता है कोलेट्रल। कोलेट्रल यानी कि आप लोन तो लेने आ गए लेकिन उसके बदले क्या रखोगे। आप सपोज करें कि आपके पास कहीं से इनकम नहीं आ रहा है लेकिन आपको लोन चाहिए, तो उसके बदले यानी कि अगर सपोज करें कि दस लाख का लोन ले रहे हो तो दस लाख अगर आप नहीं चुका पाते हो इन द केस डिफॉल्ट के केस में, तो आप उसके बदले हम आपसे कैसे पैसा वसूल करेंगे? तो हम क्या करते हैं, घर गिरवी पे रख देते हैं। तो दैट इज़ कोलेट्रल. वो घर क्या हो गया, कोलेट्रल हो गया। यानी कि अगर आप दस लाख रुपए लोन लेके जा रहे हो, दस लाख नहीं चुका पाओगे तो हम आपका घर बेच के अपना दस लाख वसूल कर लेंगे। तो कोलेट्रल, इस चीज़ को भी देखना चाहिए कि क्या उसके पास कुछ कोलेट्रल रखने के लिए है भी या नहीं है जो लोन लेने आ रहा है। इसी तरीके से पांचवा है कंडीशन। कंडीशन यानी कि आप सपोज कि आज तो आप खूब पैसा कमा रहे हो, लेकिन क्या आगे चल के वो कंडीशन सेम रहेगी। मतलब आज तो मैं आपको दस लाख रुपए का लोन दे सकता हूँ क्योंकि आपके पास हर महीने पचास हज़ार रुपये आ रहा है, लेकिन क्या आगे चल के वो पचास हज़ार रुपये आते रहेंगे, यानी इकोनॉमिक कंडीशन, लॉज, रूल्स, या फिर जो आप बिजनेस में हो, जिस भी ऑक्यूपेशन में हो, क्या वो कंटिन्यू रहेगी कि नहीं रहेगी, इस चीज़ के बेसिस को भी देखा जाता है। तो कंडीशन। छठा है क्रेडिट हिस्ट्री। क्रेडिट हिस्ट्री मतलब कि आपने इससे पहले जो लोन लिया था क्या आपने उसको टाइम पे चुकाया है। आप सपोज इससे पहले आपने पाँच लाख का लोन लिया था, पाँच लाख का लोन पाँच साल के लिए था और पता चला कि आप छः सात साल हो गए आपने लोन ही नहीं चुकाया, आप डिफॉल्ट कर गए। तो क्रेडिट हिस्ट्री से भी आप जो है चेक कर सकते हो कि कोई पर्सन जो है उसको लोन दिया जा सकता है या फिर लोन नहीं दिया जा सकता है। क्रेडिट हिस्ट्री के बेसिस पे ही आपका जो क्रेडिट स्कोर बनता है, जो अगर आप क्रेडिट को क्रेडिट कार्ड यूज़ करते होंगे या फिर आपके पेरेंट्स यूज़ करते होंगे क्रेडिट कार्ड, तो आप देखते होंगे उनका क्रेडिट स्कोर आता है साढ़े सात सौ, छः सौ, सात सौ पचास। तो ये उनको वो जो रिपेमेंट करते हैं ना, यानी कितना लोन लिया और उन्होंने उसको टाइम पे चुकाया नहीं चुकाया, उसके बेसिस पे उनका क्रेडिट स्कोर बनता है। और जिस पर्सन का जितना अच्छा क्रेडिट स्कोर रहेगा उसको उतना अच्छा और ईजिली लोन मिल जाता है। वहीं पर सातवां है कॉमन सेंस। कॉमन सेंस यहाँ पे बात हो रही है कि जो लोन प्रोवाइडर है, यानी कि जो बैंक है या फिर जो लोन दे रहा है, जो लोन इंस्पेक्टर होता है, उसका क्या कॉमन सेंस कहता है। यानी कि जो पर्सन है, आपके सामने एक पर्सन आ गया लोन लेने, अब वो बहुत ही जो है सिंसियर लग रहा है, सीरियस लग रहा है और साथ ही साथ उसके बाकी चीज़ें भी कंप्लीट हो रही हैं, लेकिन फिर भी आपका कॉमन सेंस क्या कह रहा है, आपका इंट्यूशन क्या कह रहा है, आपका क्या ओपिनियन है कि सामने वाला लोन जो ले रहा है वो पर्पसफुली ले रहा है या फिर हो सकता है कि झूठ बोल रहा है या फिर हो सकता है कि वो आगे चल के डिफ़ॉल्ट कर सकता है। तो आपका इंट्यूशन क्या है, आपका जो है ओपिनियन क्या है, वो भी मैटर करता है। और ये सब कैसे आता है, आपके एक्सपीरियंस पे। आपने बहुत सारे ऐसे कस्टमर से डील किए होंगे जो लोन लेते आते हैं लेकिन वो जो है आगे चल के डिफ़ॉल्ट कर जाते हैं। तो जो लोन इंस्पेक्टर होता है उसका एक्सपीरियंस, उसका ऑब्जर्वेशन, इसके बेसिस पे भी वो अपना ओपिनियन, अपना जो है इंट्यूशन देता है। यानी कि अगर उसको लगता है हाँ इसको लोन दिया जा सकता है तो वो फिर लोन दे दिया जाता है। वहीं पर अगर लगता है कि नहीं ये सबको सही कह रहा है लेकिन इसको लोन देने लायक नहीं है, आगे चल के फ्रॉड कर सकता है, तो आप लोन नहीं दोगे। तो ये सेवन सीज होते हैं Credit Analysis के। यानी कि जब भी कोई कंपनी जो लोन प्रोवाइड करती है, बैंक हो गई, वो जो है जब एनालिसिस करती है क्रेडिट की तो इन सात सीज को ध्यान में रखती है। कौन सा? Character, capacity to pay, capital या फिर कहीं पे cash, collateral, condition, credit history and common sense. Clear. अब बात कर ले कि Credit Analysis का प्रोसेस क्या है, तो बहुत ही सिंपल है, तीन स्टेप है यहाँ पे। सबसे पहले जी भाई Credit Analysis कर रहे हो तो क्रेडिट को एनालिसिस करने के लिए सबसे पहले आपके पास क्या चाहिए, जो लोन लेना है उसकी इन्फॉर्मेशन चाहिए। तो इन्फॉर्मेशन कलेक्शन पहला स्टेज, कि जो भी लेन लोन लेने आया है वो कोई इंडिविजुअल है या फिर कोई बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, आप उसकी क्रेडिट हिस्ट्री से रिलेटेड डेटा कलेक्ट करिए, उसकी ऑक्यूपेशन यानी कि वो जॉब कहाँ कर रहा है उसका जो है अपॉइंटमेंट लेटर मांगिए, बैंक डिटेल मांगिए, तीन महीने का छः महीने का स्टेटमेंट मांगिए, एड्रेस प्रूफ लीजिए, आइडेंटिटी प्रूफ लीजिए, आईटीआर लीजिए कि वो आईटीआर फाइल कर रहा है कि नहीं कर रहा है, फॉर्म सिक्सटीन हो गया या फिर कोई और अदर रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स हो गए, वो सारी चीज़ें क्या करिए आप उसको कलेक्ट करिए। आप होता है लोन जब लेने जाते हो ना तो आपसे पूरे डॉक्यूमेंट्स मांगे जाते हैं कि आप ये सारे डॉक्यूमेंट्स चेकलिस्ट दे दी जाती है, वो डॉक्यूमेंट्स आप लेके आइए, डॉक्यूमेंट सबमिट करिए। जब आप डॉक्यूमेंट जो लोन लेने आ जाता है, जो लोन जिसको लोन चाहिए वो डॉक्यूमेंट सबमिट कर देता है। अब जो लोन इंस्पेक्टर होता है वो क्या करता है, उस इन्फॉर्मेशन को इवेलुएट करता है। जो भी आपने सबमिट किया है, लोन लेने वाले ने जो भी डॉक्यूमेंट सबमिट किया उसको इवेलुएट करेगा, यानी कि चेक करेगा कि या क्या जो इसने डॉक्यूमेंट सबमिट किए हैं क्या वो वैलिड हैं, क्या वो सही हैं। ठीक है, हो सकता है कि आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में जॉब करते हो ना, तो जो लोन प्रोवाइड कर रहा होता है वो बैंक जो है, बैंक का एक एम्प्लॉय जाएगा आपके ऑफिस, आपके कंपनी और वहाँ पे चेक करेगा कि आप वहाँ के एम्प्लॉय हो भी या नहीं, फिर ऐसे ही फर्जी आपने अपॉइंटमेंट लेटर ला के दे दिया है, वो क्रॉस चेक करता है। क्लियर। तो if the information is accurate and truthful, यानी कि इन्फॉर्मेशन इवैल्यूएशन में ये चेक किया जाता है कि जो भी आपने इन्फॉर्मेशन दिया है वो एक्यूरेट है या फिर ट्रूथफुल है, और उसके बाद फिर जो क्या होता है, अप्रूवल होता है या फिर रिजेक्शन हो जाता है लोन का। यानी कि आपकी एलिजिबिलिटी, आपका क्रेडिट वर्थिनेस देखकर, आपका क्रेडिट हिस्ट्री देखकर, आपकी ऑक्यूपेशन, आपका बैंक डिटेल, इन सभी को एनालाइज करके जब जो है इवेलुएट कर लिया जाता है और इवेलुएशन के बेसिस पे या तो आपको अप्रूवल दे दिया जाएगा कि हाँ आपको लोन मिल जाएगा, या फिर आपके लोन को रिजेक्ट कर दिया जाता है, यानी कि आप एलिजिबल नहीं हो, आपको लोन नहीं मिल सकता है। क्लियर। तो ये Credit Analysis process हो गया। उसके बाद आता है डॉक्यूमेंटेशन। यहाँ की डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए होते हैं लोन को अवेल करने के लिए, यानी कि किसी पर्सन को लोन चाहिए, ऑर्गेनाइजेशन को लोन चाहिए, तो उसको क्या क्या डॉक्यूमेंट देने पड़ते हैं। तो देखिए कुछ डॉक्यूमेंट ऐसे हैं जो फिक्स हैं, कॉमन रहते हैं, हर किसी भी टाइप का लोन ले जाइए, चाहे वो एजुकेशन लोन हो, चाहे वो होम लोन हो, चाहे बिजनेस लोन हो, चाहे व्हीकल लोन हो, आपके डॉक्यूमेंट्स देने पड़ते हैं। वहीं पर कुछ स्पेसिफिक डॉक्यूमेंट होते हैं जब आप स्पेसिफिक पर्पज से जाते हो तो देना पड़ता है। जैसे एजुकेशन लोन लेने गए तो वहाँ पर आपको अकेडमिक डॉक्यूमेंट भी देना पड़ेगा, एडमिशन कहाँ लिया है, उसका फीस स्ट्रक्चर क्या है, वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपको देने पड़ते हैं। होम लोन लेने चले गए तो रजिस्ट्री कहाँ है, आप अलॉटमेंट लेटर कहाँ है, नक्शा कहाँ है, वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपको देने पड़ते हैं। बिजनेस लोन लेने चले गए तो वहाँ पे बोर्ड का रेजोल्यूशन हो गया, profit and loss account statement हो गया, ऑफिस का प्रूफ हो गया, ये सारी चीज़ें देनी पड़ती हैं। क्लियर। इसके अलावा कुछ कॉमन डॉक्यूमेंट है, जैसे सबसे पहला चीज़ एप्लीकेशन फॉर्म, जो कि आपको लोन लेने जाते हैं तो आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म फुल फिल करके और उसको साइन करके फ़ोटो पेस्ट करके वहाँ पे आपको देना पड़ता है। उसके बाद पैन कार्ड की कॉपी, यानी आपका जो पैन कार्ड होता है परमानेंट अकाउंट नंबर, उस कार्ड की कॉपी देनी होगी। प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी, जिसमें आप Aadhaar, PAN, DL, voter ID, आपका पासपोर्ट, ये सारी चीज़ें लगा सकते हैं। इसी के साथ प्रूफ ऑफ एड्रेस, तो नॉर्मली आइडेंटिटी और एड्रेस आजकल दोनों चीज़ एक ही आईडी में मिल जाता है, तो आप आधार दे दीजिए, पैन दे दीजिए, डीएल दे दीजिए, दोनों काम हो जाता है। उसके बाद इनकम प्रूफ, यानी कि आप लोन लेने जाओ तो आपके पास इनकम प्रूफ क्या है, तो सैलरी स्लिप हो गया, बैंक स्टेटमेंट हो गया, सैलरी सर्टिफिकेट हो गया, फॉर्म 16 हो गया, 26 एस हो गया, आईटीआर हो गया, ये इसमें से कुछ भी आप दे सकते हैं। उसके बाद पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ जो है एक्स्ट्रा आपसे मांगे जाते हैं, तो ये तो कॉमन डॉक्यूमेंट हो गए। उसके बाद फिर जो एजुकेशन हो गए कि एकेडमिक डॉक्यूमेंट हो गया, फी स्ट्रक्चर लेके आइए कॉलेज का या फिर यूनिवर्सिटी का कि वो कितना फी स्ट्रक्चर फीस है वहाँ पे, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें हो गई। होम लोन में जो आपके registry, sale deed, allotment letter, ये सारी चीज़ें हो गई। और अगर बिजनेस लोन लेने जाए तो वहाँ पे बोर्ड रेजोल्यूशन हो गया, पी एंड एल स्टेटमेंट हो गया, ऑफिस डॉक्यूमेंट हो गए, या फिर ऑफिस का रेजिडेंस कहाँ है, ऑफिस का लोकेशन कहाँ है, उसका प्रूफ हो गया, ये सारे डॉक्यूमेंट्स जो है वो मांगे जाते हैं। तो होप आपको क्लियर होगा कि Credit Analysis क्या है, उसका प्रोसेस क्या है, सेवन सीज क्या है और डॉक्यूमेंट क्या चाहिए होते हैं। Wish you all the best, keep watching.